Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं ख्वाजा अहमद अब्बास की लिखी शॉर्ट स्टोरी The Refugee, जो कि भारत पाकिस्तान के बंटवारे से संबंधित है। उस समय में क्या ट्रॉमा हुआ, क्या भयानक स्थिति थी, 1947 के अंदर किस तरीके से लोगों को अपने घरों से निकलना पड़ा, उन्हें अपने घरों को, अपने गांव को छोड़ना पड़ा, इसकी ये कहानी है। अब्बास ने इस कहानी के अंदर माँ जी, जो इस कहानी का मेन करेक्टर है, उसे बताया है, जो कि एक बूढ़ी सरदारनी है, कि कैसे उसे अपने एंसेस्ट्रल हाउस, अपने पुश्तैनी मकान को छोड़ना पड़ा। ये मकान था रावलपिंडी पाकिस्तान में, और किस तरह वो मजबूर हुई बॉम्बे आकर रहने के लिए, क्योंकि पार्टीशन के समय बहुत ज़्यादा वॉयलेंस हुई। वो एक डबल स्टोरी बिल्डिंग में रहती थी रावलपिंडी में, जहां पर सभी ऐशो आराम था, पूरी तरीके से लेविश फैसिलिटीज़ थी, तीन नौकर हर समय हाजिर रहते थे उनकी सेवा में। पर अब बॉम्बे आने के बाद वो एक सिंगल कमरे में रहती हैं, जिसे वो और भी कुछ लोगों के साथ शेयर करती हैं जो इन्हीं की तरह Refugee हैं, शरणार्थी हैं। अब इनके पास कोई नौकर नहीं है, घर का सारा काम इन्हें खुद ही करना पड़ता है। रावलपिंडी तो जैसे इनके लिए एक दुनिया थी, इनका स्वर्ग था, जिसे उन्होंने खो दिया। वहाँ पे इनके बहुत अच्छे फ्रेंडली रिलेशन थे सभी पड़ोसियों के साथ, बट जब वायलेंस हुआ, हिंसा हुई और एक कोल्ड ब्लडेड मर्डर हुआ, एक नृशंस हत्या हुई एक हिंदू तांगे वाले की और उसके घोड़े की, तो ये मजबूर हो गई, ये खौफजदा हो गई, ये डर गई और इन्हें रावलपिंडी छोड़नी पड़ी। और अब ये बॉम्बे के अंदर एक शरणार्थी हैं, एक छोटे से कमरे में रहती हैं, दिन भर बिजी रहती हैं घर के कामों में, सुबह जल्दी उठती हैं और रात को देर तक काम करती हैं। इन्होंने अपना सारा फॉर्च्यून खो दिया, बट फिर भी इन्होंने धैर्य रखा और ये कम ही कंप्लेन करती हैं, ये अधिक कंप्लेन नहीं करती हैं अपने प्रेजेंट की कंडीशन को लेकर। जो इनको यादें आती हैं रावलपिंडी की और वहाँ इनके जो दोस्त थे, रिश्तेदार थे, पड़ोसी थे, उनके साथ जो इनका संबंध था, इन बातों के बारे में सोचकर इनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो KA Abbas ने एक बहुत ही अच्छा हमें रियलिस्टिक व्यू दिया है इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन का।
और इस हिस्टोरिकल इवेंट को बताया है माजी, जो कि एक Refugee हैं, उनकी ज़िंदगी से। तो आइए इसकी समरी हम लोग शुरू करते हैं। तो मैंने जैसा आपको बताया कि ये कहानी है माजी की। ये जो हिस्टोरिकल इवेंट हुआ था 1947 का पार्टीशन, इसी के बैकग्राउंड में ये पूरी कहानी लिखी गई है। अब इस इवेंट को KA Abbas कहते हैं कि ये एक ट्रेजिक स्टॉर्म था, एक ऐसा तूफान था जिसकी वजह से लोगों को अपने पूर्वजों का मकान छोड़ना पड़ा। भारत पाकिस्तान का जब पार्टीशन हुआ तो ब्रिटिश एम्पायर ने पाकिस्तान का इस्लामिक रिपब्लिक बनाया और इंडिया का रिपब्लिक बनाया। हजारों लोग दोनों ही देशों से अपने घर बार, अपने गांव को छोड़कर चल पड़े। तो ये कहानी इन्हीं बातों से शुरू होती है कि कैसे लोगों का मूवमेंट हो रहा है और कैसे लोगों के ऊपर इसका ज़बरदस्त इम्पैक्ट है इकोनॉमिकली, साइकोलॉजिकली, और लोगों के क्या पॉलिटिकल थॉट्स हैं। यहाँ पर इन्होंने एक माँ के ऊपर क्या बीता इसे बताया है। हमारी इस कहानी की जो प्रोटागोनिस्ट हैं, जो मेन कैरेक्टर हैं माजी, ये पूरी कहानी उन्हीं के इर्द गिर्द घूम रही है। और ये बताया गया है कि कैसे एक ज़माने में उनका अपना खुद का एक डबल स्टोरीड बिल्डिंग था, जहां वो मथा हुआ, बिलोया हुआ मक्खन खाती थी, घी खाती थी, किसानों को ज़मीन लीज पर देती थी और कितने अच्छे उनके पड़ोसी थे। पर ये सारे कंफर्ट्स टूट गए जब अनाउंसमेंट हुई जून 1947 में पार्टीशन के बारे में। जो सीधी सादी औरतें थी माजी जैसी, वो सोच भी नहीं सकती थी कि इस पार्टीशन का उनकी ज़िंदगी में इतना बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है। वो तो हमेशा मासूमियत के साथ यही सवाल करती थी कि हमें यहाँ कौन परेशान करेगा, हमें यहाँ कौन हैरेस करेगा, क्योंकि इन्होंने अपने आसपास के जो भी मुस्लिम्स थे उन्हें अपने बच्चों की तरह रखा। उनकी ये जेनरसिटी और उनकी ये इग्नोरेंस ने सभी के मन में, सभी पड़ोसियों के मन में उनके प्रति प्यार की भावना को रखा था और इसीलिए वो इनके घर की निगरानी भी करते थे कि कोई माजी को चोट ना पहुंचाए।
ये बड़ी ही दयालु थी, ये जो भी काम करती थी। इन्होंने शरणार्थियों को बहुत सारा फूड दिया, क्लोथिंग, कपड़े दिए और बहुत सारा डोनेशन दिया। ये उन्हें फ्री में बहुत सारी लस्सी भिजवाती थी, पूरे ही नेबरहुड में भिजवाती थी। लोग इन्हें दुआएं देते थे कि ये और इनका बेटा जुग जुग जिए। ये बहुत ही सीधी सादी औरत थी। ये बहुत ज़्यादा व्यथित हो गई, मूव्ड हो गई जब इन्हें पता चला कि एक हिंदू तांगे वाले को मार दिया गया और उसके घोड़े को भी मार दिया गया रिलीजियस प्रेजुडिस की वजह से। वो बोली कि तुमने उसे तो मार दिया क्योंकि वो हिंदू था, पर तुमने घोड़े को क्यों मारा? वो सीधी सादी थी और अज्ञानी थी इस बात से। उन्होंने हमेशा ज़िंदगी भर सेकुलरिज्म को अपनाया था। अब आगे जाके ये कहानी शिफ्ट हो जाती है कि जैसे माँ जी पहले तो बड़े आराम से रहती थी ऐशो आराम में, बट अब वो एक Refugee हैं बॉम्बे में। अब हमें ऑथर बताते हैं कि कैसे वो एक बिल्कुल छोटे से सिंगल रूम के मकान में रहती हैं, बट फिर भी वो इसे बहुत अच्छे से मेंटेन कर रही हैं। इनके पास कोई नौकर नहीं है, इन्हें अब खुद ही सारे घर के काम करने पड़ रहे हैं, बट हमेशा एक मैटरनल स्माइल, एक मातृत्व वाली मुस्कान इनके चेहरे पर रहती है। वो कभी ट्रेजेडी को लेकर दुखी नहीं रहती, चुपचाप धीरे-धीरे उनके आंसू, उनके आंखों से आंसू गिरते हैं जब भी वो रावलपिंडी के बारे में सोचती है। वो कहती हैं, वो पियर्स, वो नाशपाती, वो एप्रिकॉट्स, वो एप्पल्स, वो अंगूर, वो खरबूजे, वो बग्गू गोसे यहाँ मुम-, यहाँ बॉम्बे में नहीं मिलते। तो इस तरीके से वो वहाँ की यादें उनको आती हैं। वो एक सिंपल मदर हैं। KA Abbas कहते हैं कि इनका ये जो दुख है, ये जो दर्द है, इसमें गुस्सा नहीं है, इसमें नफ़रत नहीं है, इसमें सेल्फ पिटी यानी खुद पे तरस खाना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यादें हैं। यहाँ पे ये बताया गया है कि कैसे माँ जी ने एक्सेप्ट कर लिया है रियलिटी को और वो अपनी यादों के सहारे उसी समय में चली जाती हैं जब वो रावलपिंडी में रहा करती थी। यहाँ पे इंटेंसिटी दिखाई गई है, गहराई दिखाई गई है इंसानी दिल की। फ्रेंड्स, I hope ये इंट्रोडक्शन, ये समरी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप एग्ज़ाम में इस पर एक अच्छा सा आंसर लिख पाएंगे। All the best for your exams. अब प्रतीक तंवर को दें इजाज़त, जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, लाइक करो, कमेंट करो और मुझे बताओ और ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिनकी हिंदी आप मुझसे चाह रहे हैं। Thank you so much.